हेलो जी, नमस्ते, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? और एक बार फिर से वेलकम आपके अपने चैनल में। तो जी सुबह का टाइम है, बच्चे स्कूल चले गए। ये जो है करीबन सवा आठ बज गए होंगे, क्योंकि आठ बजे ही मांग जाता है, उसके तुरंत बाद ही मैं अपने काम पर लग गई थी। सबसे पहले जो है क्लीनिंग करूँगी मैं, और डीप क्लीनिंग सी करने वाली हूँ और उसके बाद बाकी के काम करूँगी, क्योंकि आ, हर किसी के यहाँ पे आप लोगों को पता होगा आजकल आंधी ने बहुत ज़्यादा बुरा हाल जो है वो मचा के रखा हुआ है। तो ये झाड़ दूँगी, जो जाली के दरवाज़े झाड़ने बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं टाइम टाइम से साथ साथ में, खासकर जब आंधी वगैरह आती है ना तो गैप नहीं करना चाहिए, नहीं तो इसमें डस्ट जो है वो बहुत सारा जमा हो जाता है। फिर इस तरह की जाली साफ़ करने में बहुत ज़्यादा मेहनत जो है वो करनी पड़ती है। तो इस तरह मैंने एक ये वरुण की टी शर्ट जो है वो बहुत ज़्यादा पुरानी हो गई थी, जो वो पहनना नहीं चाह रहा था, डोनेट करने लायक भी नहीं थी, तो फिर मैंने सोचा इसको ना डस्टिंग का कपड़ा जो है वो बना लेते हैं। और हम जो मम्मियाँ होती हैं ना, किसी भी चीज़ को वेस्ट नहीं होने देती हैं, मतलब हर चीज़ का यूटिलाइज़ करना हमें प्रॉपर पता है कि किस चीज़ का यूटिलाइज़ हमें जो है वो कैसे करना है। तो यहाँ पर जो है फिर मैंने इसको अपना डस्टिंग का जो है वो कपड़ा बना लिया। मैंने सोचा कि वेस्ट क्यों करना, और फिर मैं लग गई अपने काम पर। और ये सूती कपड़ा है तो सूती कपड़े से क्लीनिंग वगैरह डस्टिंग जो कुछ भी होती है ना वो बहुत अच्छे से होती है, बहुत बहुत अच्छे से। यहाँ पर मैं इस सामान, इस ड्रॉर का जो सामान है वो एडजस्ट करने की कोशिश कर रही हूँ। और इस सामान को आप मान के चलिए हर डेली बेसिस पे इसको ऑर्गेनाइज़ किया जाता है। और आप सोचोगे मैं यहाँ पर कौन किस चीज़ की फ़ोटोज़ ले रही हूँ, तो वरुण ने एक पेज पे एक पोएम लिख रहा था ना, तो वो हिमांग ने कहीं गड़बड़ करा दी और वरुण जो है पेन से लिख रहा था। तो मैंने देखा उस चीज़ को कि हिमा वरुण की हैंडराइटिंग जो है पेंसिल के अकॉर्डिंग पेन से बहुत बहुत ज़्यादा जो है वो अच्छी आई हुई थी। मुझे उसकी हैंडराइटिंग बहुत ज़्यादा अच्छी लगी, लेकिन वो पेज ख़राब हो गया था तो मैंने उसके ना एक फ़ोटो ले लेके रख लिया। एज अ मेमोरी होता है ना, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है बेशक बेकार हो लेकिन फिर भी आपको एज अ मेमोरी रखनी होती है आपके पास जो है। तो फिर मैंने उसकी एक फ़ोटो निकाल ली, क्योंकि आज नहीं तो कल हिमांक के हाथ ये पड़ेगी और हिमांक के हाथ पड़ते ही जो है हिमांक इसको जो ख़राब कर देगा, फाड़ देगा, कैसा भी है जो कुछ भी है, जैसे उसकी इच्छा होती है ना, जो उसको करना है तो वो करना है। तो जी ये वाला मैंने कर दिया। अब जल्दी से इसकी भी जो है क्लीनिंग कर लेते हैं और फिर उसके बाद मुझे दूसरे उसके भी दरवाज़े के जो मे, मेन डोर है वहाँ जाली का दरवाज़ा है, मुझे उसकी भी क्लीनिंग करनी है क्योंकि वहाँ भी बहुत ज़्यादा डस्ट जमा हो गया है।
तो जी टाइम सवा तीन हो गया है और मैं निकल रही हूँ बच्चों को लेके। एक तो ट्यूशन छोड़ूंगी और एक को जो है वो थेरेपी के लिए लेके जाऊँगी। दोनों बच्चे चले गए हैं नीचे और मैं यहाँ पर अपनी सीक्रेट चीज़ और ये सामान ना चार पाँच दिन से जो है यहाँ रखा ही हुआ है, इसको मुझे नीचे स्टोर रूम में जो है ट्रांसफ़र करना है। और मैं शूज़ पहनूंगी अभी क्योंकि नहीं तो बहुत ज़बरदस्त जो है वो लू लगती है गरम गरम, जिससे पैर बहुत जलते हैं और पैरों में जो है वो होता है दर्द। तो जी अभी जो है शाम का टाइम हो गया है और इस वक्त मैं थेरेपी करा के घर आ गई हूँ। वरुण ट्यूशन पे है और हिमांक को मैंने सुला दिया है, उसको सुलाया, एक कप मैंने चाय पी और थोड़ा सा रिफ़्रेशमेंट फील हुआ चाय पीने के बाद, थोड़ा सी थकावट सी दूर हो जाती है चाय कॉफ़ी वगैरह हम कुछ लेते हैं ना उससे पीने के बाद। और मैं यहाँ पर जो आप सोच रहे हैं कि शाम को मैं बालकनी क्यों क्लीन कर रही हूँ, क्योंकि जब मुझे ये लगता है ना आज सुबह आंधी आने वाली है तो मैं सुबह बालकनी छोड़ देती हूँ, मैं शाम को क्लीन कर लेती हूँ। और शाम को जब ये होता है कि नहीं आनी है तो तो मैं शाम को भी जो है वो क्लीन कर देती हूँ। तो ये रहता कभी सुबह कर देती हूँ बालकनी क्लीन, कभी जो है वो शाम को भी कर देती हूँ, क्योंकि आंधी का कुछ भरोसा नहीं होता। और बच्चे खेलते हैं ना तो हाइजीन को मेंटेन करके रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। घर में साफ़ सफाई रखेंगे तो बच्चे, और हिमांक तो बहुत छोटा बच्चा है, रेत वेत कहीं चाट ना ले या कुछ और, मतलब अच्छे से नंगे पैर बच्चे घूमते हैं तो बच्चों के पैरों में डस्ट वगैरह जमा ना हो, क्योंकि देखो बाहर मिट्टी में खेल कर आते हैं ना तो आते ही बच्चों को नहलाया जा सकता है। इन छोटी छोटी चीज़ों में क्या होता है कि आते ही बच्चे को मतलब ये इसमें खेल रहे हैं, अगर मान लो मिट्टी है यहाँ पर थोड़ी बहुत, तो हर चीज़ छोटी छोटी चीज़ के लिए उन बच्चों को नहलाया भी नहीं जा सकता है। तो यहाँ पर फिर मैंने इसको पानी डालकर अच्छे से जो है वो वॉश कर दिया है। और मतलब इतनी तेज़ आंधी आई थी, बहुत ज़्यादा तेज़। तो सामने आप जो आप सीढ़ी देख रहे हो ना, इस सीढ़ी पे भी जो है बहुत ज़्यादा रेत जो है वो जमा हो गया था और यहाँ पर इस ग्रिल पे भी बहुत ज़्यादा रेत था। तो मैंने इसी सूती कपड़े से जो है इसको वॉश करके और इस सूती कपड़े से इस ग्रिल को अच्छे से जो है वो कर दिया है साफ़। तो ये काम करने के बाद फिर मैंने वो जो सीढ़ी साफ़ करी, अब इस थोड़ी सीढ़ी को जो है हमारी है नहीं, वो जो सामने वाली आंटी है ना, सामने वाली प्रीति है, तो उनकी है ये सीढ़ी, मैं इसको वापस करके आऊँगी। मैं आ, क्योंकि एसी वाले भैया जब सर्विस करवाने करने के लिए आए थे तब मैं लेकर आई थी, लेकिन फिर वापस हो गई थी, दोबारा फिर से आए थे एसी वाले भैया, फिर मैं लेकर आई थी। और इसको मैंने अभी तक इसलिए रखा था क्योंकि हस्बैंड के सहारे जो है, हिमांक के पापा के सहारे मैंने एक काम छोड़ा हुआ था जो मैं नहीं कर पा रही थी सीढ़ी के सहारे अकेले, क्योंकि मुझे डरने मतलब ऊपर से ना गिरने का बड़ा वो रहता है डर। तो नीचे से थोड़ा सा ऐसा कोई देखने वाला हो तो फिर नहीं मेरे बस का नहीं रहा। तो मैंने उनको बोला काम के लिए और आपको पता है कि एक काम बोलो तो पता नहीं वो काम आज होगा या दस दिन के बाद होगा या एक साल के बाद होगा, कुछ आइडिया नहीं होता। और होने को तो उसी टाइम भी हो जाए, चमत्कार होने को होना तो उसी टाइम भी चमत्कार जो है वो हो जाता है। और यहाँ पर हिमांग भी सोकर उठ गया है और हिमांग को थोड़ा बहुत खिला पिला दिया है। और यहाँ पर जो है वरुण को एक ई वी एस का, सॉरी इंग्लिश का एक प्रोजेक्ट सबमिट करना था, तो वो वो प्रोजेक्ट जो है अपनी तरफ से उसने अच्छा बनाया था और लेकिन उसमें पिक्चर जो है वो कोई ऐड नहीं करी थी। तो मैम ने कहा होगा कि पिक्चर भी ऐड करो, तो हमने एक जो है इसने अभी जो हम ये काट रहे हैं ना फोल्डर, तो इसमें से ना उसी साइज़ के अकॉर्डिंग हमने काटा था। तो पिक्चर जो इसने बहुत अच्छी बनाई, लेकिन नीचे की तरफ जो है इसकी हिमांक ने इसको ना टाइम से अच्छे से लिखने नहीं दिया, वो उसको बार बार परेशान कर रहा था। तो मैंने आइडिया निकाला, फिर मैंने क्या किया कि पिक्चर को ऊपर से कट करके पिक्चर को दूसरे उस पर पेस्ट कर दिया और उसी के नीचे अलग से एक, एक और पेज कट करके जो उसने ऑलरेडी पहले एक पोएम जो लिखी हुई थी ना उस पोएम को नीचे की तरफ चिपका दिया और ऊपर से जो है पिक्चर को जो है जो उसने किसी दूसरे पेज पे बनाई थी नए पेज पे, उस पे उसको काट के उसी पेज पे जो चिपका दिया। तो एक उसमें दोनों चीज़ें जो है असेंबल हो गई। और इस वक्त जो है अभी किचन में आ गए हैं, खाने की तैयारी में लगी हुई हूँ। तो अभी जो है सब्ज़ी में मैंने मसाले ऐड कर दिए और मैं बनाने वाली हूँ घिया की सब्ज़ी। खेत की घिया आई है ना, तो खेत की घिया एकदम कच्ची कच्ची बहुत ही अच्छी होती है। जहाँ भैया ना यहाँ पर जो एक सब्ज़ी वाले भैया सब्ज़ी लगाते हैं तो उनके पास कोई खेत वाला देकर जाता है, भिंडी है जैसे घिया इस तरह की चीज़ें, तौरी है, तो मैं उसी से जो है वो लेकर आती हूँ। और ये आते टाइम कुछ केले लेकर आई थी मैं, तो वो भी साथ साथ में मैंने फ़िक्स कर दिए। मेरा ये रहता है कि मैं खाली नहीं रहती हूँ कि एक अभी ये काम ख़त्म होगा उसके बाद ही मैं दूसरा काम करूँगी। बीच में टाइम होता है तो अपने छोटे मोटे काम जो वो निपटाती रहती हूँ। आटा छान लिया और आटे में मैं डालूँगी नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें।
इस वक्त टाइम हो गया शाम के सात बजकर दस मिनट और मैंने जो है सब्ज़ी में तड़का लगा दिया है और आटा भी छान के रख दिया। फटाफट से आटा लगाऊंगी, रोटियां बनाऊंगी। आटा लगाने से पहले जो है मुझे जोत लगानी है अभी, क्योंकि इस वक्त जो है सात बजे के आसपास गर्मी में जो है जोत लगा देती हूँ मैं। तो आज थोड़ा सा दस मिनट लेट हूँ, तड़का लगा रही थी और वरुण की एक मैम का कॉल आ गया था तो मैं उनसे जो है वो कुछ डिस्कस कर रही थी। तो अभी फटाफट से अपना जो है तड़का लगा लेते ना, सॉरी जोत लगा लेते हैं पहले, उसके बाद बाकी के काम जो है वो करेंगे। और बच्चे रूम में पढ़ाई कर रहे हैं, एक बार मैं बैक कैमरे से आपको दिखा देती हूँ।
तो यहाँ देखिए हिमांक जो है वो लगा हुआ है फ़ोन में और वरुण कर रहा है अपने प्रोजेक्ट की तैयारी। और फिर उसके जो एक दिन के बाद एफ ए वन के एग्ज़ाम भी स्टार्ट होने वाले हैं। थोड़ा सा उसको भी सख्त करना पड़ रहा है, थोड़ा सा उसको चीज़ें समझानी पड़ रही हैं, क्योंकि जब वो थर्ड क्लास में था तो चीज़ें एकदम डिफरेंट थी, अब फोर्थ क्लास में जो है चीज़ें एकदम डिफरेंट है। तो वो चीज़ें मैंने सम समझाई हैं उसको, जो पेपर का जो एग्ज़ाम का टाइम होता है उसी टाइम में उसको ख़त्म करना है, क्योंकि बच्चे छोटे होते हैं तो उसमें क्या होता है, टीचर्स कोई नहीं थोड़ा सा और टाइम दे दिया, बच्चे को आता है लिखने दो, पूरा करवा के मतलब टीचर जो है वो हटते थे। लेकिन इस बार ऐसा नहीं है, जो टाइम लिमिट है उसी टाइम लिमिट में बच्चे को अपना जो है वो काम ख़त्म करना है और मतलब स्कूल का जो है अपना एग्ज़ाम है वो उसका अपना ख़त्म करना, उससे एक्स्ट्रा टाइम उनको नहीं मिलने वाला है। तो काफ़ी चीज़ें मैंने उसको समझाई, उसको समझ भी आ गई हैं और देखते हैं कैसा क्या कुछ जो है वो परफॉर्म करता है। वो तो रिज़ल्ट आएगा तभी उसका पता चलेगा। उससे पहले जो है शायद मे बी गर्मियों की छुट्टियां हो जाएं या छुट्टियों से पहले ही जो है वो रिज़ल्ट आ जाए, जैसा भी होगा आ, मैं आप लोगों के साथ जो है वो शेयर करूँगी। और यहाँ पर जो है रात के खाने की तैयारी अभी मैं कर रही हूँ, फिर उसके बाद मुझे हिमांक का काम भी है जो स्कूल का वो कंप्लीट करवाना है। और यहाँ पर मैं करा रही हूँ हिमांक का स्कूल का काम और व्लॉग का एंड करूँगी मैं यहीं पे। मेरा घर का काम भी ख़त्म हो गया है। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। जो फर्स्ट टाइम विजिट कर रहा है लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। Thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।